जी फ्रेंड्स, तो अब आते हैं lecture नंबर सिक्स की तरफ। इससे पहले पांच लेक्चर्स के अंदर हमने वेरिएबल्स के बारे में भी पढ़ लिया, डाटा डाटा टाइप्स के बारे में भी पढ़ लिया, और lecture नंबर फाइव के अंदर हमने पढ़ा था if statement के बारे में, if else statement के बारे में, एंड उसके अंदर हमने ये भी पढ़ा था फ्लो चार्ट के बारे में भी पढ़ा था। इस lecture नंबर सिक्स के अंदर हम पढ़ेंगे लूप्स के बारे में। लूप एक्चुअली क्या होती है कि अगर हमने एक ही प्रोसेस को बहुत ज़्यादा बार रिपीट करना हो एक स्पेसिफिक टाइम के लिए या अनलिमिटेड टाइम के लिए, तो तब हम यूज़ करते हैं लूप। c plus plus में तीन किस्म की लूप्स होती हैं। एक होती है फॉर लूप, एक होती है वाइल लूप, और वाइल लूप की ही एक आगे और कंडीशन है do while loop. तो आज हम lecture नंबर सिक्स के अंदर जो पढ़ेंगे वो है फॉर लूप के बारे में एंड वाइल लूप के बारे में। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले तो पेज स्टार्ट होते ही lecture lecture स्टार्ट होते ही पेज नंबर फोर्टी फोर के ऊपर लूप के बारे में उसकी डिफाइन दी गई है कि लूप होती क्या है एक्चुअली। अगर हमने फॉर एग्जांपल करना है एक से लेकर दस नंबर को ऐड करना है कि one plus two plus three plus four so on, वो तो हम इजीली कर लेंगे, वो तो हम फिंगर टिप्स पे भी कर लेंगे। लेकिन अगर हमने बीस या तीस नंबर्स को करना है तो उसके लिए हम कैलकुलेटर यूज़ करके भी कर लेंगे, एक दो मिनट लगेंगे। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर हमने यही प्रोसेस करना है one plus two plus three plus so on thousand तक या टेन थाउजेंड तक, तो वो पहली बात तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। सेकंड, हो सकता है कि हम कुछ रीडिंग्स के बाद हमारी कैलकुलेशन जो है वो गलत हम कर बैठें एंड बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, हम बोर हो जाएंगे और हम हो सकता है हाफ में जाके छोड़ दें, भाई मेरे से नहीं हो रहा, ये बहुत अजीब किस्म का है। तो उस काम के लिए भी लूप जो है वो बहुत बेनिफिशियल है। होता क्या है कि हम अपने नंबर्स को एक फार्मूला देते हैं कि वन से लेके टेन तक जो भी नंबर्स हैं उनको ऐड करना है, तो उन नंबर्स को हम स्टोर करवाते हैं किसी वेरिएबल के अंदर एंड उन वेरिएबल्स को स्टोर करवाने के बाद उस वेरिएबल को हम एक फार्मूला दे देते हैं कि ये वेरिएबल खुद के अंदर इतनी बार खुद को ऐड करे, कि मतलब एक बार वैल्यू जो है हमने वन दे दी, नेक्स्ट टाइम हमने उसके अंदर इंक्रीमेंट किया। इंक्रीमेंट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया भी था, आई प्लस प्लस वगैरह जो हम प्लस प्लस आई हम यूज़ करते हैं, तो हमने उसके अंदर इंक्रीमेंट करना है और इंक्रीमेंट करने के बाद वो वैल्यू खुद के अंदर उस इंक्रीमेंटेड वैल्यू को ऐड कर ले। तो ये होती है एक्चुअली लूप। तो इसका हम प्रोसेस भी देखते हैं। इसका देखता हूँ अगर यहाँ पे कोड हुआ तो मैं वो भी आपको करवाता हूँ, ना हुआ तो फिर खुद कर देंगे। पेज नंबर फोर्टी फोर पे इसकी थोड़ी सी डिफाइन है और ये page number forty five and forty six पे वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको भी बताई हैं। इसके अंदर नेक्स्ट आ जाती है वाइल लूप के बारे में। वाइल लूप में क्या होता है, फॉर लूप और वाइल लूप के अंदर सिर्फ लिखने का फ़र्क है। फॉर लूप के अंदर क्या होता है कि हम अपनी जो स्टेटमेंट होती है वो एक ही लाइन के अंदर या मैक्सिमम दो लाइंस के अंदर हम उसको डिक्लेयर करते हैं। स्टेटमेंट से मुराद है वो तरीका कि लूप ने वर्क कैसे करना है, जो हमने पहले भी पढ़ा है।
कि फॉर लूप ने वर्क कैसे करना है। उसके अंदर हम पहले एक वेरिएबल इनिशियलाइज करते हैं, फिर उस वेरिएबल की एक मैक्सिमम पॉइंट देते हैं। अगर हम किसी भी लूप को उसका एंडिंग पॉइंट नहीं देते तो वो बन जाती है इन्फिनिट लूप। इसका एम सी क्यू या शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है कि इन्फिनिट लूप क्या होती है। तो जिस लूप के अंदर हम एक एंडिंग पॉइंट नहीं देते, कि मैं स्टार्टिंग तो कहता हूँ कि ज़ीरो से स्टार्ट करो और मैं एंडिंग पॉइंट नहीं देता, तो उसमें ये होता है कि वो लूप इन्फिनिट बन जाती है और इन्फिनिट तब तक चलती है जब तक आपका जो कंप्यूटर है या आपका जो प्रोग्राम है डेव, वो जब तक उसको हैंडल कर सकता है। अगर वो उसको थाउजेंड टाइम तक बर्दाश्त कर सकता है कि हाँ भाई चलती जाओ चलती जाओ ठीक है, थाउजेंड के बाद करे क्या करेगा, वो प्रोग्राम क्रैश हो जाएगा, not responding आ जाएगा और आपका डेव जो है बंद हो जाएगा। और अगर आपका कंप्यूटर थोड़ा सा you know normal है, एवरेज है, बहुत अच्छा नहीं है, तो हो सकता है कि आपका कंप्यूटर जो है वो उसका जो एक्सप्लोरर है वो रिफ्रेश हो जाए, रीस्टार्ट हो जाए। अक्सर होता है ना कि हम कंप्यूटर हैंग हो जाता है और एक ब्लू स्क्रीन आती है और उसके बाद जो हमारे प्रोग्राम जो हैं वो सारे बंद हो जाते हैं और दोबारा से ओपन होता है वो खुद ब खुद। तो ऐसी कंडीशंस भी हो सकती हैं। सो आपने ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जो भी लूप आपने बनानी है उसको आपने एक एंडिंग पॉइंट देना है, वरना वो लूप जो है <clears throat> sorry वो लूप जो है वो इन्फिनिट लूप बन जाएगी और उसमें पहली बात तो अक्सर एरर नहीं आता था, प्रोग्राम ही क्रैश होता होता है इन्फिनिट लूप के अंदर। नेक्स्ट आते हैं वाइल लूप के अंदर। वाइल और फॉर लूप में क्या फ़र्क है? फॉर लूप के अंदर हम अपनी स्टेटमेंट जो है वो एक या दो लाइंस में देते हैं। एक लाइन के अंदर हम तीनों कंडीशंस दे सकते हैं कि यहाँ से वेरिएबल स्टार्ट करो, i is equal to one या x is equal to one, i is equal to one हमने कर दिया। उसके बाद हम सेकंड स्टेटमेंट भी उसी लाइन के अंदर दे देते हैं कि i is less than equal to ten, hundred, thousand, anything. उसके बाद सेमीकोलन लगा के उसी लाइन में हम इंक्रीमेंट भी कर देते हैं। और अगर हम चाहें तो उस इंक्रीमेंट को प्रोग्राम के अंदर जो उसका कोड जो रन होना है लूप का, उसके एंड पे या सेंटर में कहीं भी जाके लिख दें। तो इस लिहाज से हमारा लूप जो है फॉर लूप एक लाइन या दो लाइन पे कंसिस्ट करता है। अगर हम बात करें वाइल लूप की, तो वाइल लूप हमारा जो है वो हमेशा तीन लाइन पे कंसिस्ट करता है। सबसे पहले हम एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे एक लाइन के अंदर, जैसे int i is equal to zero. Declare भी करना है और हमेशा याद रखना है कि इनिशियलाइज भी करना है। अगर हम इनिशियलाइज नहीं करेंगे तो वैसे तो वो खुद से जीरो से ले लेता है स्टार्टअप, लेकिन उससे बाद में कोई ना कोई हमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर फर्स्ट लाइन में हम करेंगे int i is equal to zero, तो i is equal to zero करने के बाद क्या होगा, वैल्यू जो है जैसे यहाँ पे लिख दिया int sum is equal to zero, तो सम एक वेरिएबल है जिसको जीरो से इनिशियलाइज कर दिया। जीरो से इनिशियलाइज करने के बाद हम अपनी वाइल लूप की स्टेटमेंट देंगे। वाइल लूप की हम स्टेटमेंट क्या देते हैं कि जैसे हम यहाँ पे लिखा है int sum is equal to zero, तो वाइल लूप के अंदर हम स्टेटमेंट दे देते हैं int sum is equal to zero और वाइल इनटू उसकी ब्रैकेट में लिखते हैं sum is equal to ten, simple. तो क्या होगा कि वो ज़ीरो से इनिशियलाइजेशन लेगा और टेन जो हम लिखेंगे स्टेटमेंट के अंदर, वो मैं अभी आपको डायरेक्ट पे लिख के दिखा देता हूँ, यहाँ पे इसके अंदर ऐसे हम लिखेंगे। तो टेन जो हम लिखेंगे स्टेटमेंट के अंदर वो बन जाएगा उसका एंडिंग पॉइंट। अगर हम वो नहीं देंगे तो वाइल लूप जो है वो एग्जीक्यूट ही नहीं होगी। तो जब हम उसका एंडिंग पॉइंट देंगे उसके बाद हम देंगे स्टेटमेंट। उस स्टेटमेंट के नॉर्मली हम एंड पे यूज़ करते हैं, हम सेंटर में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आमतौर पे हम एंड पे यूज़ करते हैं। इस जगह पे जहाँ पे ये डॉट्स बने हुए हैं, इस जगह पे हम जाके लिख देंगे सम प्लस प्लस या plus plus sum, post increment या प्री इंक्रीमेंट, जो भी हमें इंक्रीमेंट करना है अकॉर्डिंग टू हम our programme. तो जब हम वो इंक्रीमेंट इसमें करेंगे तो वो होगा उसका थर्ड स्टेप, और थर्ड स्टेप के बाद जब वो वाइल लूप ख़त्म होगी तो वो वापस जाएगी अपनी इस एक्सप्रेशन के पास, जाके सम की वैल्यू को चेक करेगी। क्योंकि हमने यहाँ पे इंक्रीमेंट किया हुआ है तो सम की वैल्यू जो कि यहाँ पे सबसे पहले ज़ीरो थी वो वैल्यू कंटिन्यूसली चेंज होती रहेगी, ज़ीरो से वन हो जाएगी, वन से टू हो जाएगी, टू से थ्री हो जाएगी, थ्री से फोर एंड सो ऑन आएगी वो टेन तक। टेन तक जब आएगी हमारी वाइल लूप ट्रू है, इसकी स्टेटमेंट रन होगी। नेक्स्ट टाइम जब इंक्रीमेंट करेगा उसकी वैल्यू हो जाएगी इलेवन। जैसे ही उसकी वैल्यू इलेवन होती है, क्योंकि ये कंडीशन जो है फॉल्स हो जाएगी, जब वो वाइल लूप इसको रीड करेगा वो कंडीशन फॉल्स होगी, तो वो इस इतने ब्लॉक को जो है जहाँ तक वाइल लूप का ब्लॉक बंद हो रहा है उतने ब्लॉक को टर्मिनेट कर देगा, उसको ग्यारहवें टाइम एग्जीक्यूट नहीं करेगा और इस कोड से बाहर आ जाएगा। तो ये था वाइल लूप और फॉर लूप, दोनों का फंक्शन एक ही है, लेकिन डिफरेंट प्रोग्राम्स में हम इनको डिफरेंट तरीके से यूज़ करते हैं। हो सकता है कोई ऐसा प्रोग्राम हो जिसके अंदर हमें फॉर लूप सही से नहीं फिट आ रहा, तो उसमें हम वाइल लूप यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि नॉर्मली वाइल लूप को फॉर लूप को हम एक या दो लाइन्स में लिखते हैं, तो अगर नहीं फिट आ रहा तो वाइल लूप यूज़ कर लो, कोई मसला नहीं, दोनों का काम एक ही है। नेक्स्ट उसी की वो कंडीशंस जो मैंने अभी आपको सारा समझा दी है, पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे वही चीज़ें आ रही हैं। इंक्रीमेंट कैसे करते हैं या उसकी वैल्यू को कैसे एडअप करते हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। नेक्स्ट पेज नंबर फोर्टी सेवन के एंड पे एंड फोर्टी एट के स्टार्ट में एक प्रोग्राम है जिसके अंदर एक एडिशन की गई है नंबर थाउजेंड से लेके वन से लेके थाउजेंड तक, very sorry integer one value one से लेके वन थाउजेंड तक अगर हम सारे नंबर्स को प्लस करते हैं तो आंसर आता है five double zero five double zero. तो अब हम इस प्रोग्राम को रन भी करते हैं एंड छोटा सा ये मैं खुद ही लिख लूँगा ताकि आपकी भी प्रैक्टिस रहे। ऐसा कॉपी पेस्ट करते रहे तो आप लोग भी कॉपी पेस्ट करना शुरू कर दोगे, अच्छी बात नहीं होती कॉपी पेस्ट। तो हर प्रोग्राम के अंदर ये चीज़ तो सेम ही आनी है, ठीक है। हम बिल्कुल बुक जैसा नहीं लिखेंगे, हम थोड़ा सा डिफरेंट शॉर्ट करके लिखते हैं और लेकिन हम आउटपुट वही निकालेंगे। तो इसमें हम क्या करते हैं, क्योंकि हमने एडिशन करनी है तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जिस तरह का काम करना हो अगर हम उसी तरह के वेरिएबल्स यूज़ करें तो उसका इंप्रेशन अच्छा पड़ता है और पढ़ने वालों को ईजिली समझ आ जाते हैं। तो हम ऐसे करते हैं कि इंट सम कर लेते हैं एंड सम को कोई हमने वैल्यू देने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> And next क्या करते हैं कि चूँकि हमने प्रोग्राम के अंदर एक वैल्यू लेनी है ज़ीरो से वन से लेके थाउजेंड तक, और उसका सम फाइंड करने के बाद वो वैल्यू स्टोर होनी है सम के अंदर, तो इसके अंदर हम कर लेते हैं जी। तो सम के अंदर वैल्यू स्टोर होनी है तो कोई एक हमें एक ऐसा वेरिएबल लेना पड़ेगा जो वैल्यू को वन से लेके थाउजेंड तक पास करे यूजिंग वाइल लूप। प्रोग्राम के अंदर I think while loop ही है, या उन्होंने वाइल लूप यूज़ किया है। तो फॉर लूप तो हमने पहले कर भी लिया, तो अब हम वाइल लूप से ही करते हैं। तो हम कोई ऐसे ले लेते हैं, जैसे हम नम ले लेते हैं, sorry int num, int num, और इसी को यहीं पे इनिशियलाइज कर दें। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि वाइल लूप के अंदर हम पहले जिस वेरिएबल को हमने प्रोसेस करवाना होता है उस वेरिएबल को हमने सबसे पहले इनिशियलाइज करना है। अगर चूंकि हमने इसके अंदर सम करना है तो सम करने के लिए हम यहाँ पे जो है करेंगे, इसको इनिशियलाइज वन से कर देते हैं क्योंकि उसका सम फाइंड करना है यूजिंग, यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखा होगा ये वाला, इस तरीके से। तो हम सम फाइंड करना है तो हम नंबर को स्टार्ट करते हैं वन से। आप चाहो तो इसको ज़ीरो से भी स्टार्ट कर सकते हो। और एक बात और याद रखनी है आपने, जिस प्रोग्राम के अंदर हमने एडिशन करनी है उसका इनिशियल पॉइंट जो है वो हमने ज़ीरो रखना है। जिस प्रोग्राम के अंदर हमने मल्टीप्लाइकेशन करनी है उसका इनिशियलाइजेशन पॉइंट जो है हमने वन से रखना है, क्योंकि मल्टीप्लाइकेशन में अगर हम इनिशियलाइज ज़ीरो से करेंगे तो पहली वैल्यू होगी ज़ीरो मल्टीप्लाई, तो जब ज़ीरो मल्टीप्लाई होगा बाकी वैल्यूज़ के साथ तो आंसर बन जाएगा ज़ीरो। तो ये बात आपने याद रखनी है कि मल्टीप्लाइकेशन में इनिशियल पॉइंट जो है वो हमेशा ज़ीरो सॉरी हमेशा वन होता है। एडिशन के अंदर ज़ीरो भी रख सकते हैं, वन भी रख सकते हैं अकॉर्डिंग टू प्रोग्राम। तो अब हमने एक सम दे दिया, सम का वेरिएबल हमने डिक्लेयर कर दिया और नंबर के नाम से हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया और उसको इनिशियलाइज भी कर दिया। जब हमारा वेरिएबल इनिशियलाइज हो गया और कुछ लिखने की हमें ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं कि सी आउट कर दो less than less than and यहाँ पे लिख दो sum of first thousand int, int से मुराद है इंटीजर्स, ठीक है। तो यहाँ पे इसको क्रॉस कर दो। ये है हमारा एक किस्म का टाइटल बन गया कि चलो प्रोग्राम रन होगा तो हमें ये शो हो जाएगा। नेक्स्ट हम जाते हैं वाइल लूप की तरफ। यहाँ हम लिखते हैं वाइल और उसके अंदर हम कंडीशन देते हैं num is less than और इक्वल टू।
अगर हम सिर्फ इक्वल टू रखते हैं ना, अगर मैं यहाँ पे सिर्फ नम is equal to कर देता हूँ तो इसका मतलब होगा कि वो वाइल लूप को सिर्फ तभी एग्जीक्यूट करेगा जब उसकी वैल्यू वन थाउजेंड के इक्वल होगी। जबकि हमने ऐसा नहीं करना, हमने इसको तब तब एग्जीक्यूट करना है जब जब इसकी वैल्यू थाउजेंड से कम हो और थाउजेंड तक हो, मतलब थाउजेंड भी इंक्लूड करना है। So less than and equal to thousand, और वाइल लूप के आगे स्टेटमेंट टर्मिनेटर नहीं आना, ये चीज़ भी याद रखनी है। हर लाइन के एंड पे सेमीकोलन आना है, हर स्टेटमेंट के एंड पे सेमीकोलन आना है, सेमीकोलन यानी कि टर्मिनेटर, लेकिन लूप्स के एंड पे टर्मिनेटर नहीं आना। ये टर्मिनेटर हमने लूप्स के एंड पे यूज़ नहीं करना, क्योंकि अगर हम यहाँ पे टर्मिनेट करेंगे it means कि लूप जो है वो इस जगह पे टर्मिनेट हो गई है, तो इसके आगे जो हम कोड लिखेंगे वो रन ही नहीं होगा, इसलिए हमने इसको टर्मिनेट नहीं करना। तो नेक्स्ट लाइन में हम आके एक ब्लॉक बना लेते हैं अपना कोड ब्लॉक, और इसके अंदर हम लिखते हैं while number is less than thousand. तो अब इसको शो करवाना है इसने, तो number is equal to sorry sum, यहाँ पे हम कर देते हैं sum is equal to sum plus number. अब ये हमने क्यों किया, सम में कुछ नहीं है, it means कि यहाँ पे है ज़ीरो, सम हो रहा है ज़ीरो से इनिशियलाइज, यहाँ पे भी ज़ीरो पड़ा हुआ है, यहाँ पे भी it means कि ज़ीरो पड़ा हुआ है। मैं थोड़ा जूम करता हूँ, तो इन दोनों जगहों पे पड़ा हुआ है ज़ीरो, जबकि नंबर के अंदर हमने इनिशियलाइज किया था इसको वन से, तो वन इसमें चेक करेगा, जब वन कंडीशन ट्रू है, number is less than equal to thousand है, मतलब लेस है, तो फिर यहाँ पे आ जाएगा वन, और इस सम के अंदर वन प्लस ज़ीरो क्या आया वन, तो यहाँ पे सम के अंदर वन ऐड हो जाएगा, और यहाँ पे हम इंक्रीमेंट कर देंगे, सॉरी यहाँ पे नंबर नहीं आना, हमने नम यूज़ किया है तो नम वेरिएबल आएगा, नंबर बोलते बोलते नंबर लिख दिया, तो यहाँ पे आएगा num plus plus and semicolon. तो यहाँ पे ये क्या करेगा, इस वैल्यू को वन प्लस ज़ीरो करेगा, is equal to one आ जाएगा, और वन एन प्लस प्लस कर देगा। तो एन प्लस प्लस का क्या मतलब हुआ कि चूंकि नंबर की वैल्यू पहले वन थी, प्लस प्लस से हुआ कि नंबर की वैल्यू होगी, उसमें वन ऐड हो गया, तो वहाँ उसकी वैल्यू बन गई टू। आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं नम प्लस प्लस, और अगर आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब मैं यहाँ पे कमेंट में बता देता हूँ, नम प्लस प्लस इक्वल है Num plus plus का मतलब भी यही है, number is equal to num plus one semicolon. तो जितनी बार भी ये लाइन आनी है it means कि ये लाइन सेम है। नंबर के अंदर वन प्लस होगा, उसकी वैल्यू जो है वो वन थी टू हो जाएगी। नेक्स्ट टाइम जब वापस लूप दोबारा चल के आएगी, कंडीशन ट्रू है, फिर इसके पास आएगा और में वन और ऐड हो जाएगा। इस तरह ये वैल्यूज़ हैं एड अप होती रहेंगी। तो आप इन दोनों वैल्यूज़ की ये जो फार्मूलाज हैं इनमें से कोई भी लिख सकते हो जो आप चाहो, ये दोनों सेम ही चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये जैसे मैंने एक कमेंट लिखा है सिर्फ आपको बताने के लिए कि ये वैल्यू लिख लो या ये फॉर्मूला लिख लो, दोनों सेम है। तो मैं नम प्लस प्लस यूज़ कर रहा हूँ, it means के पोस्ट इंक्रीमेंट कर रहा हूँ मैं। इंक्रीमेंट करने के बाद जब ये लूप है, चूंकि हमने इसका एंडिंग पॉइंट दिया है थाउजेंड, तो ये लूप चलेगी थाउजेंड टाइम्स, जीरो से वन से लेके थाउजेंड तक ये थाउजेंड टाइम्स चलेगी। जब थाउजेंड टाइम चलेगी तो एंड पे जाके ये स्टोर करेगा वन थाउजेंड, नम की वैल्यू हो जाएगी थाउजेंड। सम में जो भी उस वक्त वैल्यू पड़ी होगी उसके अंदर वन थाउजेंड ऐड हो जाएगा और वो वैल्यू आके इसके अंदर स्टोर होगी। नेक्स्ट टाइम जब इंक्रीमेंट होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी वन थाउजेंड एंड वन, जो कि कंडीशन वहाँ पे फॉल्स हो जाएगा और यहाँ से जो है कंपाइलर जो है वो जंप आउट कर जाएगा। जैसे ही वो बाहर आएगा उसके बाद हम एक और कंडीशन दे देते हैं कि C out less than less than, और यहाँ पे ये लिखे the sum is, यहाँ पे मैं न्यू लाइंस को यूज़ करने के दो तीन तरीके हैं, हम यहाँ पे भी लिख सकते हैं इस तरह से less than less than E N D L, फिर less than less than E N D L. It means के एंड एल का मतलब वन लाइन की स्पेस, एंड एल सेकंड लग दिया तो टू लाइंस की स्पेस, तो यहाँ पे टू लाइंस की स्पेस आ जाएगी और सेमीकोलन, हम ये भी लिख सकते हैं। ओके, तो the sum is, थोड़ी सी स्पेसेस दे लेते हैं और यहाँ पे हम अपने उस वेरिएबल को कॉल करते हैं लेस देन लेस देन लगा के विदाउट इन्वर्टेड कॉमा, जिसके अंदर हमने वैल्यूज़ को स्टोर किया है। तो जिस वेरिएबल के अंदर हमने स्टोर किया है उसका नाम है सम, तो हम यहाँ पे लिख लिख देंगे सम एंड आगे लगा दिया सेमी कॉलन, और यहाँ पे ब्रैकेट, ये वाली ब्रैकेट इसके साथ क्लोज होगी और ये वाली ब्रैकेट जो है वो इसके साथ क्लोज होगी। हमारी जो प्रोग्राम था वो छोटा सा था, बन गया है। अब according to our book first thousand integers का सम है five double zero five double zero. तो अब हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो देखते हैं इसका क्या आता है। इसको क्या कंपाइल, कोई एरर नहीं आया एंड इसको हम करते हैं रन। भैया आप ज़रा साइड पे जाएंगे प्लीज़, प्रोग्राम रन करेंगे हमें। तो अब प्रोसेस तो आपको सारा पता चल ही गया है इसमें क्या क्या हुआ है सारा, और एंड पे हमें आना चाहिए the sum is five double zero five double zero. Here it is, sum of first thousand int. ये फर्स्ट लाइन जो हमने शो करवाई थी लाइन नंबर सेवन। उसके बाद सेकंड लाइन जो हमने एंड पे प्रोसेस complete होने के बाद जो एंड पे शो करवाई थी C out the sum is, तो जो भी सम की वैल्यू है वो शो हो, तो वो यहाँ पे शो हो रही है five double zero five double zero, और यहाँ से बिल्कुल ठीक आ गया हमारा।
और अगर हम चाहते हैं कि हम एंडिंग पॉइंट यूज़र से लें तो हम यहाँ पे एक और वेरिएबल डिक्लेयर करके यूज़र से भी एंडिंग पॉइंट ले सकते हैं। यहाँ पे जैसे हम कर देते हैं, मैं लिख देता हूँ कि एंटर एंडिंग पॉइंट। वैसे ये चीज़ें बुक में इस वक्त नहीं है, पर मैं आपको बता देता हूँ। एंटर एंडिंग पॉइंट हमने किया, दो लाइंस की स्पेस यहाँ देने की ज़रूरत तो नहीं है वैसे, चलो निकाल देते हैं। एंटर एंडिंग पॉइंट एंड यहाँ पे लगा दो सेमी कॉलन। उसके बाद एंडिंग पॉइंट जो हमने देना है उसके लिए हमें सी इन करवाना पड़ेगा, और एंडिंग पॉइंट के लिए हम एक वेरिएबल भी डिक्लेयर करते हैं, इंट एंड लिख देते हैं, उसका नाम हम एंड they देते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं C in greater than greater than E N D. बस अब वो वैल्यू जो है वो एंड वाली वैल्यू जो है वो यूज़र से लेगा और हमारा जो भी वेरिएबल हम करवाना चाहेंगे वो एंड में स्टोर होगा। तो ज़ाहिर है फिर हम अब हमने अपनी लिमिट भी चेंज करनी है, तो लिमिट में चूंकि हमने पहले थाउजेंड लिखा हुआ था, अब हम लिख देंगे एंड। तो जो भी वैल्यू यूज़र एंड में स्टोर करवाएगा वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी और हमारा प्रोग्राम जो है वो रन हो जाएगा। अब हम इसको भी कंपाइल करते हैं, कोई एरर नहीं है तो इसको रन कर लेते हैं। अब जब प्रोग्राम रन होगा तो वो क्या करेगा, यूज़र से पूछेगा, first line line number eight को एग्जीक्यूट करेगा और कहेगा कि एंडिंग पॉइंट बताओ। जब हम एंडिंग पॉइंट कोई ना कोई देंगे तो वो उस एंडिंग पॉइंट की वैल्यू को यहाँ पे स्टोर करेगा और बाकी प्रोसेस सारा वही का वही रहेगा और हमारा प्रोसेस जब हो जाएगा। मैं हंड्रेड लिखता हूँ तो यहाँ आया फिफ्टी फिफ्टी, कि जो वन से लेके हंड्रेड तक अगर हम वेरिएबल्स को ऐड अप करते हैं तो हमारा आंसर आता है फिफ्टी फिफ्टी। चलो मैं यहाँ पे थाउजेंड ही लिखता हूँ क्योंकि हमें थाउजेंड का आंसर तो पता है, five double zero five double zero one thousand, और आंसर इसका आ गया the sum is five double zero five double zero. Perfect, okay जी, ये हमारा हो गया प्रोग्राम सक्सेसफुल। नेक्स्ट में हम आते हैं ओवरफ्लो कंडीशन। ओवरफ्लो कंडीशन वही होती है जो मैंने आपको पहले बताया था कि अगर हम किसी प्रोग्राम में वाइल लूप की एंडिंग पॉइंट नहीं लगाते, हम अपर लिमिट जो है उसका एंडिंग पॉइंट जो हम नहीं देते, अनलिमिटेड रख देते हैं, तो वो ओवरफ्लो कंडीशन बन जाएगी और तब हमारा जो है पीसी भी क्रैश कर सकता है और हमारा प्रोग्राम जो है वो थोड़ी देर क्रैश करेगा, बंद हो जाएगा, हम उसको रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें आती हैं ओवरफ्लो कंडीशन के अंदर, वो मैंने आपको पहले बता ही दिया है एवरीथिंग। तो it means कि आपको कोई भी वेरिएबल है उसकी एंडिंग पॉइंट देना लाजमी है, उसके बगैर काम नहीं बनेगा। और नेक्स्ट प्रोग्राम जो है वो बिल्कुल वैसा ही है, बस इसके उसके अंदर और इसके अंदर ये फ़र्क है कि उसके अंदर हमने वन से लेके थाउजेंड तक सब नंबर को ऐड किया था, इसके अंदर हमने वन से लेके थाउजेंड तक, I think thousand ही है, या थाउजेंड ही है। तो यहाँ हमने वन से लेके थाउजेंड तक इवन नंबर्स को ऐड किया है। इवन नंबर्स वो हैं जो टू पे डिवाइड हो जाते हैं, तो उसके लिए हमें ये एक कंडीशन जो है ज़्यादा लगानी पड़ी है बस। Number modulus two is equal to zero, यानी कि अगर वो नंबर जो इस वक्त प्रोसेस में आ रहा है उसको अगर हम टू के साथ मॉड्यूलस करते हैं तो उसका आंसर हमें ज़ीरो मिलता है। ज़ीरो से मुराद है कि वो पूरा पूरा टू पे डिवाइड हो जाता है। अगर हम थ्री करते हैं फॉर एग्जांपल कि थ्री डिवाइडेड बाय टू, तो वो पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता, it means कि वो इवन नंबर नहीं है, तो वो इसको प्रोसेस नहीं करेगा। तो ये चीज़ आती है इवन नंबर के अंदर और ऑड नंबर के अंदर और ऑड नंबर वाले प्रोग्राम्स के अंदर। ये प्रोग्राम्स अक्सर आ जाते होते हैं, तो इस चीज़ का भी आपने ज़रा ध्यान रखना है। इसकी प्रैक्टिस आप लोग करें, क्योंकि मैंने पहले वो जो करवाया है सिर्फ एक फार्मूला का फ़र्क है और वो ये वाला है, तो आप इसकी प्रैक्टिस लाजमी करना। फिर वही इन्फिनिट लूप आ गया, इसका मैं बता ही चुका हूँ आप लोगों को, अगर हम एंडिंग पॉइंट नहीं देते तो क्या होता है और इन्फिनिट लूप कैसे बनती है। ओके, नेक्स्ट आती है पेज नंबर इक्यावन पे। उसके अंदर प्रॉपर्टी ऑफ वाइल लूप, वही फ्लो चार्ट बना के दिखाया हुआ है कि वाइल लूप वर्क कैसे करता है। यहाँ पे इसका प्रोसेस होना है, प्रोसेस में उसने चेक करना है कि ये कंडीशन ट्रू है या नहीं। जब वो कंडीशन ट्रू है तो वो इसमें एंटर होगा, अगर कंडीशन ट्रू नहीं है तो यहाँ से नीचे आ जाएगा। तो वो लूप की कंडीशन को यहाँ पे वाइल के बाद चेक करेगा। चेक करने के बाद अगर वो ट्रू है नीचे आएगा, प्रोसेस करेगा, वापस आएगा, ट्रू है नीचे आएगा, प्रोसेस है वापस करेगा। इस तरह वो खुद को रिपीट करेगा तब तक जब तक वो कंडीशन ट्रू है। जैसे ही वो कंडीशन ख़त्म हो जाएगी वो यहाँ से एग्जिट करेगा और प्रोग्राम के एंड पे चला जाएगा। तो ये उसका फ्लो चार्ट था जो मैंने काफ़ी देर पहले ही बता दिया था। तो ठीक हो गया जी। Next page number fifty one complete. Page number fifty two पे भी उसी का एक और फ्लो चार्ट बना के दिखाया हुआ है, जिसके समझाने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन उसमें थोड़ा बस प्रोग्राम लिख दिया है कि अपर लिमिट वो जो वो है जो यूज़र ने इनपुट दिया, जैसे हमने हंड्रेड या थाउजेंड इनपुट दिया था, फिर उसने वाइल लूप में आया, वाइल लूप में उसको इंसर्ट किया वैल्यू को, और वैल्यू को इंसर्ट करने के बाद उसने कंडीशन को जाके चेक करना शुरू कर दिया। उसने कंडीशन को चेक किया, कंडीशन ट्रू थी, येस कर दिया, कंडीशन फॉल्स थी, एग्जिट हो गया। कंडीशन चूँकि ट्रू थी, उसने आया, उसको इवन नंबर को फाइंड किया, उसको ऐड किया, ऐड करने के बाद वापस गया, फिर नेक्स्ट वैल्यू ली, कंडीशन को चेक किया, इवन को फाइंड किया, इवन को ऐड किया, फिर वापस गया। इस सारे प्रोसेस के बाद वो वापस जब वाइल लूप से एग्जिट किया उसने, तो वो आ गया इस जगह पे, डिस्प्ले the result वाली जगह पे। उसने आके अपना सम या रिजल्ट जो भी था, जो भी हमने किया प्रोग्राम में, वो उसको शो करवाया और प्रोग्राम को एग्जिट कर दिया। उसके बाद सैम्पल प्रोग्राम थ्री आ गया है, जिसके अंदर हमने एन फैक्टोरियल फाइंड करना है, और इसका प्रोग्राम मैंने लिखा था कुछ दिन पहले।
ये रहा फैक्टोरियल, ये रहा वो फैक्टोरियल का। इसमें हमने क्या किया कि एक नंबर फाइंड किया जिसका जो हमने यूज़र से लेना है, यानी कि मैक्सिमम लिमिट आप ये मतलब किस डिजिट का फैक्टोरियल फाइंड करना चाहते हैं। उसके बाद हमने एक लूप लगानी है, क्योंकि फैक्टोरियल में क्या होता है कि हम जो भी नंबर देते हैं उसका बैकवर्ड जो है पीछे के जो नंबर्स हैं उसके साथ जो है एडिशन होना शुरू, मल्टीप्लिकेशन होना शुरू हो जाती है। जैसे मैं फाइव देता हूँ तो फाइव का फैक्टोरियल होगा five multiply four multiply three multiply two multiply one. तो इस तरह से जो है बैकवर्ड की तरफ हमने जाना है। तो उसके लिए हमें लूप लगाना पड़ेगा, आप चाहे फॉर लूप लगा लो चाहे वाइल लूप लगा लो। हमने यहाँ पे एक यूज़र से एक वैल्यू ली, उसने नंबर में एक वैल्यू एंटर की और वैल्यू एंटर करने के बाद ये लूप चली, उसको इनिशियलाइज उसने किया वन से और उसको x is less than is equal to number, तो जो भी नंबर होगा वहाँ तक उसने उसको मल्टीप्लाई करना है। तो जब ये मल्टीप्लाई करेगा हर टाइम उसमें इंक्रीमेंट करेगा और फाइनली जो फैक्ट, हमने फैक्ट नाम का एक वेरिएबल डिक्लेयर किया जिसके अंदर आखिरी वैल्यू जो है वो स्टोर होनी है। जब वो सब वैल्यूज जो है फैक्टोरियल की स्टोर हो जाएगी तो वो यहाँ पे आके हमें उसका जो भी हमें वैल्यू मिलती है वो हमें शो करवा देगा। तो हम इसको कंपाइल कर लूँ पहले, काफ़ी पुराना लिखा है तो शायद एरर आया इसका, मैं देखता हूँ। In num x fact is equal to fact multiply x, the factorial of number is, sorry ये नंबर मैंने क्यों यूज़ किया, I don't know. Okay, इसको करता हूँ कंपाइल, या वो एक्स्ट्रा वैल्यू लिख दी थी मैंने गलती से। हम्म तो कंपाइल होने के बाद ये हो गया है रन, और वो मेरे से पूछ रहा है कि मैं कोई वैल्यू एंटर करूँ जिसका मैंने फैक्टोरियल फाइंड करना है। तो अगर मैं फाइव एंटर करता हूँ तो फाइव का फैक्टोरियल बनता है five multiply four multiply three multiply two multiply one, जो कि बनता है वन ट्वेंटी। तो मैं यहाँ फाइव लिखता हूँ तो आना चाहिए वन ट्वेंटी। ये देखिए factorial of five is one twenty. तो ये तरीका है फैक्टोरियल फाइंड करने का। ये प्रोग्राम मैंने खुद लिखा था एंड uh, मैं देखता हूँ, कोशिश करता हूँ कि जो मैं प्रोग्राम्स करवा रहा हूँ उनको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, नहीं तो आप फिर खुद लिख के प्रैक्टिस करें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा आप लोग कॉपी पेस्ट करोगे, उसको रन करोगे, हाँ वो ठीक है, आप लोग उस पर फिर प्रैक्टिस नहीं करोगे, तो इसलिए मैं नहीं देता डिस्क्रिप्शन में। आप इसको देख के लिख लो, वीडियो को रोको, रोक के देख के लिख लो, या फिर ये हैंडआउट्स में तो लिखी हुए हैं, चाहे इनको देख के लिख लो। खुद लिखोगे तो आप लोगों की प्रैक्टिस होगी, आपको पता होगा कि कौन सा लेटर, कौन सा डिजिट, कौन सा साइन जो है वो कीबोर्ड के किस बटन से एंटर करना है, ताकि फिर आपकी पेपर के लिए प्रैक्टिस हो जाएगी। फिर वहाँ पे टाइम नहीं होता डिजिट्स को ढूंढने का कि लेस देन कहाँ पे आना था और क्वेश्चन मार्क कहाँ पे है, अक्सर फिर लोगों को नहीं मिलता होता। तो आप इसकी खुद प्रैक्टिस करेंगे तो ही ज़्यादा बेहतर है। तो आज के lecture में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, तब तक अल्लाह हाफिज़।